हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विनोद कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं jagriti ऑनलाइन क्लासेस के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> चैप्टर रहेगा आज हमारा जीवों का वर्गीकरण। जीवों का वर्गीकरण चैप्टर है हमारा सेवन, नाइन्थ क्लास का चैप्टर रहेगा सेवन। तो सबसे पहले बात करेंगे जीवों का वर्गीकरण, ये होता क्या है। तो सबसे पहले बात करेंगे कि जीव क्या होंगे। जीव कहने का मतलब ऑर्गेनिज्म। ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं? ऑर्गेनिज्म यानी जो श्वास लेते हैं, जिसके अंदर रेस्पिरेशन होता है, जिसके अंदर डाइजेशन होता है, जिसके अंदर एक्सक्रीशन होता है, मेटाबॉलिज्म होता है, ग्रोथ होती है, रिप्रोडक्शन होता है, इन सभी को क्या बोलेंगे हम? सजीव बोलेंगे, जीव बोलेंगे। अब बात आती है कि जीवों का वर्गीकरण से क्या मतलब है यहाँ पर। तो यहाँ पर ब्रह्मांड के अंदर चेक करते हैं, अगर, अगर पृथ्वी के ऊपर देखते हैं तो यहाँ पर जीवों की संख्या पाई जाती है, लाखों करोड़ों प्रकार के जीव पाए जाते हैं। समझना चीजों को, स्टार्टिंग हो रही है और इसको बड़े डेप्थ तक चलेगा, ये टॉपिक काफी लंबा है, तो चीजों को समझना। इस पृथ्वी की बात करें तो इस पृथ्वी के ऊपर दुनिया भर के बहुत सारे प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। यहाँ पर पेड़ों की संख्या पाई जाती है, पेड़ों की संख्या नहीं, पेड़ों की प्रजाति की बात करेंगे। आम होगा और आम की भी दुनिया भर की वैरायटी, चावल होगा, चावल की दुनिया भर की वैरायटी, बिच्छू की दुनिया भर की वैरायटी, सांपों की दुनिया भर की वैरायटी। तो पृथ्वी के ऊपर दुनिया भर के जीव पाए जाते हैं, जीव जंतु पाए जाते हैं, जिसकी अभी तक ऐसे ऐसे जीव हैं जिसके बारे में अभी तक स्टडी नहीं हुई है और उसकी खोज भी अभी तक नहीं हुई है, पता ही नहीं है हमें ये कि कौन सा जीव है। तो यहां पर क्या हुआ, पृथ्वी के ऊपर बैक्टीरिया की दुनिया भर की प्रजाति मौजूद है, वायरस की दुनिया भर की प्रजाति मौजूद है। कहने का मतलब इतने सारे जीव जंतु मौजूद हैं इस पृथ्वी के ऊपर कि जिसको समझना हमारे लिए एक टेढ़ी खीर बन गई, यानी हमारे लिए बहुत ज्यादा ये प्रॉब्लमेटिक हो गया, बहुत समस्या वाली बात होगी। ठीक है, इनकी स्टडी करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही थी। हम भी चाहते हैं कि क्या करें, इन सभी के बारे में स्टडी करें, उनके ऊपर खोज हो। खोज क्यों हो? क्योंकि इनका, इनके जो होने वाले फायदे या फिर उनसे होने वाले नुकसान, इन सभी की हमारे पास में जानकारी हो। तो इसके लिए क्या किया वैज्ञानिकों ने, एक विचार किया कि क्यों नहीं इन सभी जीवों के बारे में अध्ययन करें और उनको एक प्रॉपर ढंग से क्या करें, क्लासिफाई करने का काम करें, उन सभी को वर्गीकरण करें। एक बार वापस सुनो, ये होगी पृथ्वी होगी और पृथ्वी के ऊपर दुनिया भर की जीव जंतु पाए जाते हैं, दुनिया भर की स्पीसीज पाई जाती है भाई साहब, पेड़ों की दुनिया भर की जातियां पाई जाती हैं। यानी पाई जाने वाली जो जातियों के अंदर संख्या क्या कहलाएगी, विविधता कहलाएगी। बात समझिए, विविधता का मतलब क्या होगा? विविधता, विविधता कहने का मतलब हो गया डाइवर्सिटी। इसको क्या बोलेंगे हम? डाइवर्सिटी बोलेंगे। यानी एक क्षेत्र के अंदर, एक क्षेत्र के अंदर जीवों की पाए जाने वाली जातियों की संख्या, यानी समझो अगर आम है तो आम की बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती हैं, आम की बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती हैं, तो ये क्या होगी? वहां की बायोडाइवर्सिटी होगी। क्या होगी? वहां की बायोडाइवर्सिटी होगी, यानी जैव विविधता होगी। अगर हम जाते हैं बड़े-बड़े फॉरेस्ट के अंदर जाते हैं तो फॉरेस्ट के अंदर जाके देखते हैं तो वहां पर दुनिया भर की जातियां मौजूद हैं, दुनिया भर की स्पीसीज वहां पर मौजूद हैं। अब स्पीसीज अगर मौजूद हैं, अगर स्पीसीज मौजूद हैं तो इनके बारे में हमें क्या करना पड़ेगा? स्टडी करनी पड़ेगी। तो स्टडी करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी, इसलिए वैज्ञानिकों ने सोचा कि क्या कर ले हम, क्यों नहीं इसको क्या कर ले, वर्गीकरण कर लें। वर्गीकरण कहने का मतलब क्या कर ले, क्लासीफाइड कर दे। क्या कर दे इसको? क्लासीफाई कर दे। बातें समझ में आ रही क्या? तो वैज्ञानिकों ने वैज्ञानिकों ने क्या किया, इन सभी को वर्गीकरण करने की कोशिश की। तो सबसे पहले बात आती है कि वर्गीकरण क्या होता है। वर्गीकरण यानी जीवों को उसके गुणों के आधार पर, जीवों को उसके गुणों के आधार पर क्या कर दो, सबको अलग अलग कर दो, ताकि उसका अध्ययन करने में, ताकि उसकी स्टडी करने में हमें क्या हो, आसानी हो। अरे बातें समझ में आ रही है क्या? यहां से खेल स्टार्ट हो रहा है सारा। यानी उन सभी का स्टडी करने की सबसे पहले जरूरत कहां पड़ी, वर्गीकरण करने की आवश्यकता कहां पड़ी? आवश्यकता इसलिए पड़ी ताकि उनके बारे में हमें प्रॉपर ढंग से जानकारी प्राप्त हो सके, उन सब के बारे में हमें जानकारी प्राप्त हो सके, इसलिए क्या करेंगे हम, वर्गीकरण करेंगे, क्लासिफिकेशन करेंगे। तो बात आती है सबसे पहले कि वर्गीकरण की आवश्यकता क्यों हुई, वर्गीकरण क्यों? जीव जंतुओं का सुव्यवस्थित सुव्यवस्थित अध्ययन करने के लिए वर्गीकरण किया जाता है। सुव्यवस्थित अध्ययन के लिए क्या किया जाता है? वर्गीकरण किया जाता है। बात में आगे क्या? तो अध्ययन करने के लिए, उसकी स्टडी करने के लिए क्या किया जाता है? वर्गीकरण किया जाता है, क्लासिफिकेशन किया जाता है। अब वर्गीकरण करने के लिए कौन-कौन सी स्टेप्स होगी, तो सुनो, बड़े ध्यान से सुनना। ये कोई भी एक क्षेत्र है, उस क्षेत्र के अंदर क्या हुआ, एक जीव मिल गया, एक कोई नया जीव मिल गया। अब उस जीव के बारे में खोज हुई, नया जीव मिला, तो उसके अलग-अलग स्टेप्स होंगे। सबसे पहले क्या होगा, उसकी पहचान होगी। क्या होगी? उसकी पहचान होगी। पहचान होगी कि हाँ ये उसके जैसा लगता है। चीजों को समझना, बड़े ध्यान से समझना, क्योंकि अगर ये समझ नहीं आया तो बाकी वाला खेल समझ में नहीं आएगा। क्या हो गया इसकी, सबसे पहले क्या करेंगे हम, उसकी पहचान करेंगे, यानी क्या कि हमने आइडेंटिफिकेशन की, उसकी पहचान की कि ये उसके जैसा लगेगा। अब पहचान कैसे करेंगे? कोई भी पुराने वाले जीव को देखकर, कोई भी पुराने वाले जीव को देखकर इस जीव की पहचान करनी क्या कहलाएगा? पहचान कहलाती है, अपनी आइडेंटिफिकेशन कहलाता है। पहचान कर ली, पहचान के बाद में क्या होगा? नामकरण होगा। इसका क्या होगा? नामकरण होगा। नामकरण कहने का मतलब क्या होगा? नॉमेनक्लेचर होगा। क्या होगा उसका? नामकरण होगा कि हाँ ये नया जीव मिला है, अब तो मिला है तो क्या कर दो, उसका नामकरण कर दो, उसका कुछ एक स्पेशल नाम दे दो। और नामकरण करने के बाद में अब क्या कर दो, इसका वर्गीकरण कर लो। क्या कर दो, इसका वर्गीकरण कर दो, यानी उसका क्या कर दो, क्लासिफिकेशन कर लो। बात में आगे क्या, तो वर्गीकरण के कुछ ऐसे स्टेप्स होते हैं, वर्गीकरण के कुछ ऐसे स्टेप्स होंगे और वर्गीकरण करने के लिए एक, एक पूरा सिस्टम बनाया गया जिसको बोलेंगे हम टेक्सोनॉमी। क्या बोलेंगे इसको? हम टेक्सोनॉमी बोलेंगे। सबसे पहले बड़े प्यार मोहब्बत से समझने की कोशिश करो कि वर्गीकरण क्यों जरूरी है भाई, ये समझो। तो यहां पर क्या हुआ, वापिस सुनो एक बार, इस पृथ्वी के ऊपर दुनिया भर के, दुनिया भर के जीव जंतु पाए जाते हैं, उन सभी के बारे में अध्ययन करना एक जरूरी लगा हमें, क्योंकि अध्ययन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जिससे उसके बारे में, उसके गुणों के बारे में, उसे क्या-क्या फ़ायदा है, उसे क्या नुकसान है, इसके बारे में हम इसका पता लगा सके। इसलिए क्या करेंगे, हम वर्गीकरण करेंगे। तो बहुत सारी वैज्ञानिकों की टीम ने मिलकर एक ब्रांच बनाई, एक शाखा बनाई जिसका नाम है टेक्सोनॉमी। क्या नाम है उसका? टेक्सोनॉमी। वो टेक्सोनॉमी क्या करती है, नए जीव का खोज कर, नए जीव के बारे में रिसर्च करती है और क्या करती है, उसका वर्गीकरण करती है। बातें करेंगे हम कैसे कैसे वर्गीकरण किया और इंसान को कौन से वाले वर्ग के अंदर डाला गया है, हम उन सब की हम बातें करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ, वर्गीकरण की बात करेंगे, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ कि वर्गीकरण करना जरूरी समझा वैज्ञानिकों ने, क्योंकि वर्गीकरण अगर नहीं किया गया तो हमें ज्यादा जानकारी प्राप्त नहीं होगी किसी के बारे में, किसी पेड़ पौधे के बारे में हमें उसे क्या प्रॉफिट लॉस है उसके बारे में पता नहीं रहेगा, उसके बारे में कंप्लीट स्टडी नहीं होगी। तो स्टडी करने के लिए और सारी सुविधाएं करने के लिए क्या किया वैज्ञानिकों ने, सोचा कि क्या कर ले, उसका वर्गीकरण कर ले, क्लासिफिकेशन कर ले, ताकि सिस्टमेटिक ढंग से उसे कोई भी अगर वैक्सीन बनानी है, उसके क्या फायदे हैं, लॉस, मेडिसिन बनाने के लिए, तो इन सभी चीज़ों के बारे में प्रॉपर जानकारी रहे। उसके लिए क्या किया वैज्ञानिकों ने, वर्गीकरण करना स्टार्ट किया। तो वर्गीकरण करने के लिए एक ब्रांच बनाई जिसका नाम क्या हो गया, टेक्सोनॉमी। टेक्सोनॉमी बनाया गया।
टैक्सोनॉमी बनाएगी। टैक्सोनॉमी कहने का मतलब क्या हो गया? टैक्सोनॉमी यानी क्या बनाया? वर्गीकी, यानी एक शाखा बनाई, इसमें जीवों का वर्गीकरण किया जाता है। क्या जा, क्या जा, भाई साहब समझना, क्या किया जाता है इसके अंदर? जीवों का वर्गीकरण किया जाता है। एक ऐसी ब्रांच जिसके अंदर क्या किया जाएगा? जीवों का वर्गीकरण किया जाएगा, क्लासिफिकेशन किया जाएगा। किसका? जीवों का, ऑर्गेनिज्म का, सजीवों का यहां पर वर्गीकरण किया जाएगा। अब ध्यान देना, वर्गीकरण करने के अलग-अलग स्टेप्स होंगे, अलग-अलग स्टेप होंगे, अलग-अलग क्या होंगे? चरण होंगे। सबसे पहला क्या हो गया? सबसे पहला जो चरण हो गया वो क्या हो गया? पहचान होगी। क्या होगी? पहचान होगी, यानी आइडेंटिफिकेशन हो गया। कोई जीव नया मिला, समझो भाई चीजों को समझो, कोई नया जीव मिला, उसके बारे में खोज हुई, उसकी क्या कर लो? पहचान करो। क्या करो? पहचान करो। पहचान करने के बाद में क्या करो? उसका नामकरण करो, नामकरण करो, नॉमेनक्लेचर करो, और थर्ड क्या कर दो? उसका क्या कर दो? वर्गीकरण कर दो। क्या कर दो? वर्गीकरण कर दो। बात समझ में आ गई क्या? तो टैक्सोनॉमी के स्टेप्स होते हैं कितने? तीन स्टेप्स होंगे। कौन कौन से चरण होंगे? सबसे पहला कौन सा हो गया? पहचान होगी, आइडेंटिफिकेशन हो गया, नामकरण हो गया, और कौन सा हो गया भाई? वर्गीकरण हो गया। बात समझो, जीवों का वर्गीकरण क्यों किया? अरे कहां पर होते हैं ये जीव? तो पृथ्वी के ऊपर सभी जगह पर जीव पाए जाते हैं। एक मुट्ठी भर मिट्टी के अंदर लाखों प्रकार के यहाँ पर बैक्टीरियाज पाए जाते हैं, लाखों प्रकार के बैक्टीरिया पाए जाते हैं। तो कहने का मतलब क्या होगा? उनके अध्ययन करने के लिए, उनका स्टडी करने के लिए क्या किया गया? वर्गीकरण किया गया। वर्गीकरण करने वाले जो शाखा है, जो ब्रांच, उसका नाम क्या है भाई? टैक्सोनॉमी। क्या नाम है इसका? टैक्सोनॉमी उसका नाम है, ठीक है। और टैक्सोनॉमी क्या करेगी? वर्गीकरण करना उसका काम हो गया। वो तीन स्टेप्स के अंदर वर्गीकरण करेगी। कौन कौन सा? पहचान करना, नामकरण करना, फिर क्या करेगी? फाइनली उसका क्या करेगी? वो क्लासिफिकेशन करेगी। बातें समझ में आ गई क्या? एक एक स्टेप को हम कवर करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला जो स्टेप्स हो गया वो क्या हो गया? पहचान करना। क्या हो गया? पहचान करना। तो समझना, सबसे फर्स्ट स्टेप क्या हो गया? पहचान करना।
जीवों को क्या होगा, पुराने जीव, कोई भी पुराने जीव हैं उसके अनुसार देखना कि भी हाँ जो डायनासोर है वो उसके जैसा लगता था, अभी जो जीव मिल गया तो वो डायनासोर के जैसा लगता था। तो कहने का मतलब उसका क्या किया जाता है, पहचान की जाती है पुराने वाले जीव को देखकर, पुराने वाले जीवों के आधार पर पहचान की जाती है। बात में आगे क्या क्या की जाती है, पहचान की जाती है। पुराने वाले जीव को देखा और पुराने वाले जीव को देखने के बाद में उसकी क्या की जाती है, पहचान की जाती है। अरे बात समझ में आ रही है क्या? कोई बात नहीं, अभी तक पिक्चर स्टार्ट नहीं हुई है, है ना, अभी तो पिक्चर बाकी है भाई, आगे चलेंगे तब मजा आएगा। सेकंड, सेकंड क्या हो गया, नामकरण। क्या हो गया, नामकरण। नामकरण यानी क्या हो गया, नॉमनक्लेचर। नॉमनक्लेचर, नॉमनक्लेचर की बात करेंगे, नॉमनक्लेचर क्या होगा तो समझो सबसे पहले नॉमनक्लेचर। नॉमनक्लेचर का मतलब क्या हो गया, जीवों को एक नाम देना, एक स्पेशल नाम देना। ध्यान देना, जो नामकरण किया जाता है वो हिंदी में या संस्कृत में या इंग्लिश में नहीं किया जाता, उसके लिए एक अलग लैंग्वेज काम लेते हैं, लैटिन भाषा में उसका नामकरण करते हैं, एक ऐसी भाषा। तो सबसे पहले बात आती है कि नामकरण करने की जरूरत क्यों पड़ी, यहाँ पर क्यों नामकरण किया जाता है, क्यों नॉमनक्लेचर किया जाता है जीवों का। तो समझो क्या हुआ यहाँ पर, एक मैं कुत्ते की बात करता हूं, एक कुत्ता india का कुत्ता, एक कुत्ता बाहर का कुत्ता, आउट ऑफ india, ठीक है, ये वहां का कुत्ता, एक वहां का कुत्ता। यहां पर india के अंदर इस कुत्ते को बोला जाता है स्वान। क्या बोला जाएगा इस कुत्ते को? स्वान बोला जाता है। समझना, इस कुत्ते को क्या बोला जाता है? स्वान बोला जाता है। और बाहर विदेश के अंदर इस कुत्ते का और कोई नाम हो सकता है, वो जाने उनका नाम, ठीक है। तो माना कि उसको वहां पर क्या बोलता है? कुत्ता बोलता है। क्या बोलेंगे इसको? कुत्ता बोलते हैं। वहां पर क्या बोलते हैं? बस मानना है चीजों को। वहां पर क्या बोलेंगे? इस कुत्ते को कुत्ता बोलेंगे। india के अंदर क्या बोला जाएगा? इसको स्वान बोला जाएगा, ऐसे समझो। तो यहां पर क्या हुआ, जो वहां के जो वैज्ञानिक थे वो आए, india आए। उसने बोला कि आपका जो कुत्ता है, आपके देश के अंदर कितने कुत्ते हैं, कितने कुत्ते की वैरायटी है, कितने कुत्ते की स्पीसीज है। वैज्ञानिकों ने बोला अरे कुत्ता होता क्या ये बताओ हमें, तो कुत्ता क्या होता है। फिर पता किया कि ये जो घूम रहा है ना वो अच्छा अच्छा स्वान। तो कहने का मतलब क्या हो गया, कहने का मतलब क्या हो गया कि यहां पर क्या हो रहा है, उनको नाम अलग-अलग होंगे। सभी देशों के अंदर सभी जीवों के नाम अलग-अलग होते हैं। वो वैज्ञानिक वापस वहां पर गए तो उसने देखा होगा कि यहां पर क्या बोलते हैं, इस स्वान को वहां पर क्या बोलते हैं, कुत्ता बोलते हैं। तो मतलब क्या हुआ, सभी देशों के अंदर सभी जीवों के अलग-अलग नाम, सभी जीवों के अलग-अलग नाम। वैज्ञानिकों का दिमाग खराब, अलग-अलग नाम होने के कारण बड़ा कंफ्यूजन होता था।
वैज्ञानिकों की, वैज्ञानिकों की टीम बैठी और उसने क्या बोला कि क्यों नहीं एक ऐसा भाषा में नाम बनाए, क्यों नहीं जीवों का एक ऐसी भाषा में नाम बनाए, पूरे ब्रह्मांड के अंदर कहीं चले जाओ, पूरे ब्रह्मांड के अंदर कहीं चले जाओ, सभी का नाम एक जैसा होगा। अभी अभी कोविड नाइन्टीन जो चल रहा है उसका जो नामकरण किया, उसका भी एक ब्रांच होती है, एक शाखा होती है जो वायरस का नामकरण करने की कोशिश करती है। तो पूरे ब्रह्मांड के अंदर जो भी देश हैं, पूरे पृथ्वी के ऊपर जो भी देश है चले जाओ, सबके अंदर जो उसका नाम होगा वो कोविड नाइन्टीन ही होगा, क्योंकि उसका एक स्पेशल भाषा के अंदर नामकरण किया जाता है। तो वैज्ञानिकों की एक टीम बैठी और वैज्ञानिकों की टीम ने क्या डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, जो नया जीव बनेगा उस टेक्सोनॉमी जो शाखा है उसने यहां पर डिसाइड किया कि सभी जीवों का जो नामकरण करेंगे एक फिक्स भाषा में करेंगे, एक पर्टिकुलर एक लैंग्वेज में करेंगे, क्योंकि उस लैंग्वेज के अंदर उसके डबल मीनिंग नहीं निकलते, उसके दो अर्थ नहीं निकलते हैं। और पूरे विदेश के अंदर कहीं पर चले जाओ, पूरे पृथ्वी के ऊपर कहीं चले जाओ, वो उसी नाम से जाना जाएगा। बात समझ आ रही है क्या? आपका लोकल लैंग्वेज कुछ भी हो सकती है, लेकिन जो वैज्ञानिक जो नाम होंगे, जो साइंटिफिक नाम होंगे, वो सब एक ही होंगे। तो वैज्ञानिकों ने फाइनल करके इस कुत्ते का नाम दिया कैनिस फैमिलियर। क्या नाम दिया? कैनिस फैमिलियर नाम दिया। अब विदेश में भी जाएंगे वो वैज्ञानिक तो वो वहां पर क्या बोलेंगे कि आपका कैनिस फैमिलियर कहाँ है? कैनिस फैमिलियर ये कुत्ते का नाम हो गया। तो सभी जगह अब कुत्ते का नाम क्या हो गया? कैनिस फैमिलियर। क्या नाम हो गया इसका? कैनिस फैमिलियर। यानी अब बात आती है कि कुत्ते का नाम कौन सी भाषा के अंदर किया गया और कैसे किया गया। बातें समझ में आ रही है क्या आपको? तो एक पर्टिकुलर एक फिक्स भाषा के अंदर नामकरण होता है, वो भाषा कौन सी होती है? लैटिन भाषा होती है। ठीक है, कौन सी भाषा होगी भाई? लैटिन भाषा में नामकरण किया जाता है। समझो चीजों को, नामकरण लैटिन भाषा में किया जाता है, लैटिन भाषा में किया जाता है। अब ऐसी भाषा में क्यों किया गया, लैटिन भाषा में क्यों किया गया? क्योंकि ये मर्त भाषा होती है, ये डेड भाषा होती है, इसके अनेक अर्थ नहीं निकलते। अब इंग्लिश के अंदर तो एक शब्द के कट के मतलब बहुत सारे निकल सकते हैं। सी यू टी कट का मतलब दुनिया भर के अर्थ निकलते हैं, हर स्पेलिंग के अलग-अलग मतलब निकलते हैं। लेकिन लैटिन भाषा एक ऐसी भाषा होती है, वो डेड भाषा होती है जिसके मतलब एक शब्द का एक ही मतलब निकलता है। अब इसकी भाषा में क्यों किया? क्योंकि यह, क्योंकि यह मर्त भाषा होती है। कैसी भाषा होती है भाई? मर्त भाषा होती है, यह मर्त भाषा होती है, डेड लैंग्वेज होती है। ठीक है, अब बात आती है कि कैरोलस, इसका जो फादर है, नामकरण का जो जनक है, ठीक है, सबसे पहले नामकरण किसने किया? तो नामकरण किया किसने? कैरोलस लीनियस ने। किसने किया? कैरोलस लीनियस।
सबसे ज्यादा जो नामकरण करने की जो कोशिश की है वो किसने की है? कैरोलस लीनियस ने। किसने की है? कैरोलस लीनियस ने। कैरोलस लीनियस ने बहुत ज्यादा मेहनत की है वर्गीकरण के ऊपर, टैक्सोनॉमी के ऊपर, इसलिए उसको सभी वैज्ञानिकों ने मिलकर क्या कर दिया, उसको फादर का दर्जा दे दिया, यानी जनक बोल दिया गया। किसका? टैक्सोनॉमी का। तो आज के बाद में टैक्सोनॉमी का जो जनक है वो कौन है? अपना कैरोलस लीनियस। अभी नाम याद करेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा महान साइंटिस्ट हैं। कौन? Carolus Linnaeus. इन कैरोलस लीनियस को बोला जाएगा वर्गीकरण का, वर्गीकी का क्या बोला जाएगा? जनक बोला जाएगा, टैक्सोनॉमी का फादर बोला जाएगा। और उसने नामकरण, नामकरण करने की कोशिश की थी। सबसे पहले जो नामकरण किया गया था वो किसके द्वारा किया गया था? कैरोलस लीनियस के द्वारा किया गया, किया गया था। ठीक है, तो यहां पर सबसे पहली बात क्या होगी, यानी वर्गीकी का जनक, यानी क्या हो गया? टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी का जनक, का जनक कहने का मतलब क्या हो गया? फादर हो गया। टैक्सोनॉमी का क्या हो गया? फादर हो गया। टैक्सोनॉमी का फादर किसे बोला जाएगा? कैरोलस लीनियस। किसे बोला जाएगा? Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus को क्या बोला जाएगा? टैक्सोनॉमी का फादर बोला जाएगा। Very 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 important line. ठीक है, टैक्सोनॉमी का जनक कौन होगा, फादर कौन होगा टैक्सोनॉमी का? तो वो कौन होगा? अपना कैरोलस लीनियस। कौन होगा? कैरोलस लीनियस को क्या बोला जाएगा? Father of taxonomy. क्या बोला जाएगा? फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोला जाएगा। वर्गीकी का क्या बोला जाएगा? जनक बोला जाएगा। बातें समझ में आ रही होगी, अभी आपको धीरे धीरे चीजें सारी समझ में आ जाएगी। तो सबसे पहले क्या किया हमने देखा, तीन स्टेप देखे, सभी सुनेंगे वापस, कितने स्टेप्स देखे हमने? तीन स्टेप। बात करेंगे वर्गीकरण क्यों किया, तो भाई साहब जीवों के अध्ययन करने के लिए, जीवों की स्टडी करने के लिए, सही ढंग से सिस्टमिक ढंग से अध्ययन करने के लिए क्या किया गया? वर्गीकरण किया गया। वर्गीकरण करने वाले जो ब्रांच है, जो शाखा है, उसका नाम क्या हो गया? टैक्सोनॉमी। क्या बोलेंगे इसको? टैक्सोनॉमी बोलेंगे। और टैक्सोनॉमी का जो फादर है, जो जनक है, हाँ बहुत बढ़िया, कौन है अपना? कैरोलस लीनियस। कौन है भाई? कैरोलस लीनियस। सभी समझेंगे चीजों को, बहुत ज्यादा डेप्थ के अंदर जाएंगे चीज को लेकर। ठीक है, क्या बोलेंगे इसको? Carolus Linnaeus. क्या बोलेंगे इसको? Carolus Linnaeus. सभी तैयार हो जाएंगे चैप्टर को लेके, क्योंकि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर है, आगे भी आपके बहुत ज्यादा काम आने वाला चैप्टर है। ठीक है, अब उसके तहत क्या करेंगे, टैक्सोनॉमी के तहत क्या करेंगे, सबसे पहले पहचान करेंगे, सेकंड क्या करेंगे, उसका नामकरण करेंगे, और थर्ड क्या करेंगे, उसका वर्गीकरण कर लेंगे। अब बात आती है कि पहचान तो कर ली, नामकरण कैसे करेंगे ये बताओ। नामकरण क्यों जरूरी है, बात समझ में आ गई होगी आपको। हाँ, नामकरण इसलिए जरूरी है सर कि नामकरण अगर नहीं करेंगे तो सभी देश के अंदर सबके लैंग, सभी देश के अंदर पर्टिकुलर नाम होंगे, अपने अपने नाम होंगे। सभी देश के अंदर अपने अपने नाम होंगे तो वैज्ञानिकों को क्या हो रहा था, बड़ा कंफ्यूजन हो रहा था, उनको पहचानने में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो रहा था। तो वैज्ञानिकों ने मिलकर, सभी ने मिलकर क्या किया, एक फिक्स भाषा का निर्धारण किया और नामकरण अब उसी भाषा के अंदर करेंगे।
तो नामकरण करने के अलग-अलग स्टेप्स होते हैं। नामकरण भी दो प्रकार के होंगे, नामकरण दो प्रकार के होंगे। एक तो होगा द्विनाम पद्धति और एक होगी कौन सी वाली, त्रिनाम पद्धति। द्विनाम पद्धति और दूसरी वाली कौन सी, त्रिनाम पद्धति। सुनो कैसे, द्विनाम पद्धति कहने का मतलब क्या हो गया, नाम लिखेंगे दो भाषा के अंदर, कैनिस फैमिलियर, दो भाषा के अंदर, दो भाषा के अंदर। जैसे कि किसका नाम है, रमेश कुमार, तो ये क्या हो गया, रमेश कुमार, ठीक है, क्या नाम हो गया इसका, रमेश कुमार। अगर कोई है तो क्या हो गया, अगर कोई ऐसा लड़का है जिसके तीन स्टेप के अंदर नाम होंगे, बात समझो, अगर दो शब्द के अंदर होगा, एक नाम दो नाम, केवल और केवल दो शब्द के अंदर, रमेश कुमार। और अगर कोई ऐसा प्राणी है जिसका तीन नाम के अंदर होगा, ठीक है, रमेश कुमार जो भी है पीछे, तीन अगर नाम से होगा, इसको क्या बोलेंगे हम, त्रिनाम पद्धति। तीन शब्दों से होगा, तीन वर्ड से होगा, ठीक है, एक दो तीन। अगर तीन तीन शब्दों के अंदर करेंगे इसको क्या बोलेंगे हम, त्रिनाम पद्धति। और अगर केवल दो शब्द में करूंगा, रमेश कुमार, दो शब्द, तो इसलिए क्या बोलेंगे इसको, द्विनाम पद्धति। क्या बोलेंगे इसको, द्विनाम पद्धति। अब सुनो, द्विनाम पद्धति, इसको क्या बोलेंगे हम, इंग्लिश वाले क्या बोलते हैं, अंग्रेज लोग ये बोलते हैं इसको बाइनोमियल सिस्टम, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे हम, ट्राइनोमियल सिस्टम। क्या बोलेंगे इसको, ट्राइनोमियल सिस्टम। इसको क्या बोलेंगे हम, बाइनोमियल सिस्टम। अरे नाम से पता चल रहा है बाइनोमियल यानी दो शब्द, एकदम आराम आराम से समझो। बाइनोमियल कहने का मतलब क्या हो गया, दो शब्द से मिलकर नामकरण, दो शब्द, एक दो, दो शब्द से मिलकर नामकरण होगा। तो हम स्टार्ट करेंगे त्रिनाम पद्धति को, यहां पर नहीं देखेंगे, हम स्टार्ट करते हैं किसको, द्विनाम पद्धति। और नामकरण किसने दिया था, बहुत बढ़िया, कैरोलस लीनियस ने। ये जो नामकरण वगैरह करना सबसे ज्यादा किसने किया था काम, ये कैरोलस लीनियस ने। और टैक्सोनॉमी के ऊपर वर्गीकरण करने में ज्यादा पसीना किसने बहाया था, कैरोलस लीनियस ने। इसलिए वैज्ञानिकों ने मिलकर क्या कर दिया, उसको क्या दायित्व दे दिया, किसका, फादर का दायित्व दे दिया, यानी टैक्सोनॉमी का फादर का दायित्व दे दिया। स्टार्ट करते हैं बाइनोमियल सिस्टम को। अरे बातें समझ में आ रही है क्या आपको? सेकंड स्टेप चल रहा है नामकरण। नामकरण क्यों करना जरूरी है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। नामकरण करना क्यों जरूरी है, क्योंकि सभी देश के अंदर अलग-अलग नाम होने के कारण वैज्ञानिकों को बहुत ज्यादा समस्या खड़ी हो रही थी। उसने क्या कर दिया, एक फिक्स भाषा बनी और क्या कर दिया, उसने नामकरण दे दिया। बात में आगे क्या, नामकरण कितने प्रकार के, दो प्रकार का। एक तो दो दो शब्दों से मिलकर करेंगे, सारी चीजें लिखनी है आपको, जो board पे लिखा वो सारी चीजें लिखनी है। दो दो नाम के अंदर करेंगे, दो दो शब्दों के अंदर करेंगे, क्या बोलेंगे इसको, बाइनोमियल सिस्टम। और अगर तीन तीन नाम से करेंगे, क्या बोलेंगे इसको, ट्राइनोमियल सिस्टम। अपन तो किससे करेंगे, अपन द्विनाम पद्धति से करेंगे। तो चलते हैं सबसे पहले द्विनाम पद्धति।
द्विनाम पद्धति। द्विनाम पद्धति कहने का मतलब दो शब्दों के अंदर इसका नामकरण करेंगे। कितने शब्दों के अंदर करेंगे? दो शब्दों में। इसमें क्या होगा? जीवों का नामकरण दो शब्दों से, दो शब्दों में किया जाता है, किया जाता है। ठीक है, एक ये शब्द, एक ये शब्द, एक ये, एक ये। बात में आगे क्या? जीवों का नामकरण केवल दो वर्ड्स के अंदर किया जाएगा। अरे बातें समझ में आ रही क्या? दो शब्द के अंदर किया जाएगा। अब नामकरण करने के भी अलग-अलग तौर तरीके होते हैं, अलग-अलग उसके अंदर सिस्टम होते हैं, अलग-अलग रूल्स रेगुलेशन होते हैं। बात समझना, नॉमेनक्लेचर करने के भी अलग-अलग रूल रेगुलेशन होते हैं। कैसे? रूल की बात करेंगे, रूल, रूल की बात करेंगे, रूल नंबर वन। देखो ध्यान देना, सभी रूल को ध्यान देना, ऐसे नहीं कि मुंह उठा के किसी का भी नामकरण कर लिया, ऐसे नहीं भाई, ऐसा नहीं होगा। रूल, इसके भी अलग-अलग रूल होंगे। Rule number one, rule number one सभी समझेंगे। नामकरण दो शब्दों में किया जाता है, दो शब्दों में किया जाता है, जिसमें पहला शब्द वंश, वंश जीनस तथा दूसरा शब्द, दूसरा शब्द जाति स्पीसीज प्रदर्शित करता है। बात समझो भाई, यहां पर क्या बताया इसने, इसने नाम बताया यहां पर <clears throat> कि जो नामकरण करेंगे वो दो शब्दों से मिलकर करेंगे। कितने शब्दों से मिलकर करेंगे हम? दो शब्दों से मिलकर करेंगे। एक नाम लिखता हूं मैं, मैंजीफेरा इंडिका। ये नाम किसका है? आम का नाम है। किसका नाम है ये? आम का नाम है। तो आम का नाम क्या हो गया? मैंजीफेरा इंडिका। क्या नाम हो गया इसका? मैंजीफेरा इंडिका। तो मैंजीफेरा इंडिका, देखो आराम आराम से समझना, नामकरण दो शब्दों में किया जाएगा। रूल नंबर वन, नामकरण दो शब्दों में किया जाएगा केवल। बहुत बढ़िया, एक शब्द ये, एक शब्द ये, यानी दो शब्द हो गए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर यहां पर। जिसमें पहला शब्द वंश, ध्यान देना, जो इसका जो पहला शब्द है वो क्या दिखाता है? वंश, कि ये मैंजीफेरा जो जो इसका वंश है, ठीक है, वो पहला शब्द क्या दिखाएगा? वंश दिखाएगा। और इंडिका क्या है? इसकी जाति है। इंडिका क्या है? इसकी जाति है। अरे बहुत बढ़िया, पहला शब्द तो क्या दिखाता है? उसका वंश दिखाता है। क्या दिखाता है? उसका वंश दिखाता है, यानी उसका जीनस दिखाता है। और जो सेकंड शब्द है वो क्या दिखाती है? उसकी स्पीसीज दिखाती है, यानी उसकी जाति दिखाती है। तो कहने का मतलब क्या बोल रहा है, रूल क्या बोल रहा है कि नामकरण का जो रूल होगा जिसमें से पहला शब्द दिखाता है उसका वंश दिखाता है, उसकी जीनस दिखाता है, और दूसरा शब्द दिखाता है उसकी जाति दिखाता है। बातें समझ में आ रही क्या? तो दूसरा शब्द क्या दिखाएगा? उसकी जाति दिखाएगा, उसकी स्पीसीज दिखाता है। तो ये हो गया अपना rule number one. Rule number second की बात करेंगे। Rule number second, rule second, वंश नाम, वंश नाम हमेशा, वंश नाम का पहला अक्षर, वंश नाम का पहला अक्षर हमेशा कैपिटल होना चाहिए तथा अब देखो ये क्या बताना चाह रहा है कि जो वंश नाम है, अरे वंश नाम कहने का मतलब वो पहला वाला, मैंने एग्जाम्पल दिया था किसका, आम का एग्जाम्पल दिया था, मैंजीफेरा इंडिका। तो मैंजीफेरा इंडिका में क्या हुआ, देखो वापस सुनो, मैंजीफेरा इंडिका, उसने क्या बताया कि जो पहला नाम होगा वो क्या बताएगा उसका, हाँ बहुत बढ़िया, ये बताता है उसका वंश बताता है। दूसरा क्या बताएगा, उसकी जाति बताता है। सर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब उसने ये बताया कि जो वंश नाम है, वंश नाम का जो पहला वाला जो अक्षर होगा, अरे बहुत बढ़िया, सभी कान खुले रखेंगे, रूल पढ़ रहे हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रूल। वंश नाम का पहला अक्षर कैसा होना चाहिए, कैपिटल होना चाहिए। देखो हमने क्या किया, कैपिटल लिखा। अगर इसकी जगह पर मैं अगर ये लिखता तो इसका मतलब क्या हो गया, ये खोटा हो गया, पूरा गलत हो गया, सरासर झूठ है ये। बात समझ में आ गई क्या? तो ये क्या हो गया, उसका पहला अक्षर कैसा होना चाहिए, हमेशा कैपिटल होना चाहिए। अरे बात को समझो, पहला अक्षर कैसा होना चाहिए, हमेशा कैपिटल होना चाहिए। और जो जाति नाम है, जाति नाम का पहला अक्षर कैसा होना चाहिए, हमेशा स्मॉल होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, स्मॉल होना चाहिए। अब ध्यान देना, अगर मैंने ये लिख दिया, यहां पर लिख दिया मैंजीफेरा मैंजीफेरा, और यहां पर लिख दिया मैंने इंडिका। क्या ये नाम सही है क्या? बिल्कुल सर गलत। ये क्या हो गया अपना वंश नाम। रूल क्या कहता है? रूल के साथ में, उसूलों के साथ में कोई बगावत नहीं होनी चाहिए। तो यहां पर क्या हो गया, पहला अक्षर क्या हो गया यहां पर छोटा हो गया, यहां पर इसका अक्षर छोटा होना चाहिए, क्या हो गया, बड़ा हो गया, यानी उसूलों के साथ में बगावत हो रही है। रूल नंबर टू कहता है कि इसका पहला अक्षर बड़ा होना चाहिए, इसका पहला अक्षर बड़ा होना चाहिए और इसका जो पहला अक्षर है वो कैसा होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, तभी हमारा नामकरण क्या होगा, सफल होगा। बात में आ गई क्या? चलो ठीक, ठीक है। थर्ड रूल की बात करते हैं। थर्ड रूल क्या कहता है? छापते समय, छापते समय जाति नाम को, जाति नाम को इटालिक भाषा में लिखा, इटालिक, इटालिक कहने का मतलब तिरछे लिखा जाता है, लिखा जाता है। बात में आगे क्या ये कहना ये चाहता है कि अगर आप छापते हो, अगर आप छापते हो, प्रिंट करते हो, प्रिंट करते समय क्या करना पड़ेगा, जो ये जो इंडिका है, ये वाला कौन सा नाम है, उसका जाति नाम है। जाति नाम को आपको तिरछा लिखना पड़ेगा। कंप्यूटर के अंदर जो लैंग्वेज होती है, इटैलिक जो लैंग्वेज होगी, यानी तिरछा लिखना पड़ेगा। बात में आ रही क्या? तो उसको तिरछा लिखा जाएगा। या फिर लास्ट रूल है अपना, रूल नंबर थर्ड और रूल नंबर फोर, हाथ से लिखते समय, हाथ से लिखते समय, हाथ से लिखते समय दोनों नाम को, दोनों नाम को, नाम को अलग अलग, अलग अलग रेखांकित किया जाता है, रेखांकित किया जाता है, किया जाता है। अगर आप हाथ से लिख रहे हो तो क्या करना पड़ेगा, नीचे एक अंडरलाइन करनी पड़ेगी, नीचे अंडरलाइन करने की करनी पड़ेगी दोनों को। अब चारों रूल को एक साथ में देखते हैं, बात समझ में आ रही होगी। चारों रूल को एक साथ में देखते हैं। नामकरण करना है हमें, नामकरण कहने का मतलब जीवों का नामकरण करना है, नॉमेनक्लेचर करना है। सभी बातें समझेंगे। नॉमेनक्लेचर करने की जरूरत कहां पड़ी, सभी देशों के अंदर अलग-अलग नाम होते हैं, वैज्ञानिकों का दिमाग खराब हो रहा था यहाँ पर, तो क्या-क्या वैज्ञानिकों ने मिलकर एक लैंग्वेज बनाई, एक लैंग्वेज एक भाषा के अंदर नामकरण किया। उस भाषा के अंदर क्या होगा, कहीं पर चले जाओ उसी भाषा के अंदर वो नाम से, उसी नाम से जाना जाएगा, उसका अलग मतलब नहीं निकलेगा। तो वैज्ञानिकों ने नामकरण करने के यहाँ पर रूल बनाए। एक तो द्विनाम पद्धति, दूसरी कौन सी होगी, हाँ बहुत बढ़िया, त्रिनाम पद्धति, ट्राइनोमियल सिस्टम और बाइनोमियल सिस्टम। अगर दो नाम दो शब्दों से मिलकर कर रहे हैं, रमेश कुमार, दो शब्द हैं तो क्या बोलेंगे इसको, बाइनोमियल सिस्टम। देखते हैं बाइनोमियल सिस्टम के नामकरण करने के कुछ रूल। ये रूल नंबर वन क्या कहता है, रूल नंबर वन ये कहता है रूल नंबर वन ये कहता है कि जो आगे वाला जो नाम होगा वो कहलाता है उसका जीनस नाम, यानी क्या कहलाएगा, वंश नाम कहलाएगा। जो पीछे वाला जो नाम है वो क्या कहलाएगा, उसकी जाति कहलाती है, उसकी स्पीसीज कहलाती है। रूल नंबर सेकंड कहता है, रूल नंबर सेकंड कहता है कि जो पहला अक्षर होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, हमेशा बड़ा होना चाहिए। पहला अक्षर कैसा होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। और जो दूसरा, और जो स्पीसीज, जो जाति का जो पहला अक्षर है वो कैसा होना चाहिए, हमेशा छोटा होना चाहिए। ठीक है, रूल नंबर थर्ड कहता है, रूल नंबर थर्ड कहता है कि हमेशा अगर आप छापते हो, अगर हमेशा प्रिंट करते हो तो जो ये जाति नाम है उसको इटैलिक लैंग्वेज के अंदर लिखना पड़ेगा, यानी छापते समय क्या करना पड़ेगा आपको, छापते समय क्या करना पड़ेगा, तिरछा लिखना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है क्या? छापते समय क्या करना पड़ेगा, तिरछा लिखना पड़ेगा, इटैलिक भाषा के अंदर लिखना पड़ेगा। और रूल नंबर फोर क्या कहता है कि हाथ से लिखते समय क्या करना पड़ेगा आपको, रेखांकित करना पड़ेगा। रेखांकित कहने का मतलब क्या हो गया, अंडरलाइन करना पड़ेगा। बात समझ में आ गई क्या? तो रूल नंबर कितना हो गया टोटल, फोर। हाँ, फर्स्ट रूल कौन सा वाला, दो शब्द में क्या जाएगा, पहला वाला अक्षर क्या बताएगा, उसकी वंश बताएगा। दूसरा वाला क्या बताएगा, उसकी जाति बताएगा। अरे बात समझ में आ रही है क्या? पहला वाला वंश बताएगा, दूसरे वाला जाति बताएगा। सेकंड रूल क्या होगा, जो वंश नाम है उसका पहला अक्षर कैपिटल होना चाहिए, उसका दूसरा अक्षर कैसा, उसका पहला अक्षर कैसा होना चाहिए, जाति का स्मॉल लेटर के अंदर होना चाहिए। थर्ड क्या कहता है कि हाथ से अगर लिखते हो तो क्या करो, नीचे रेखांकित कर दो, और अगर छापते हो तो क्या कर लो, उसको जाति का जो नाम है उसको क्या कर दो, इटैलिक भाषा के अंदर लिख दो। नामकरण की पद्धति आपको समझ में आ गई होगी। Okay, thank you.